Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Myself doctor Sanju Singh. आज के इस वीडियो में बात करने वाली हूँ बच्चों में होने वाली एक बहुत ही कॉमन बीमारी के बारे में, जिसको हम rickets या फिर सूखा रोग कहते हैं। तो आज मैं इसी के बारे में आपको बताने वाली हूँ कि इसके क्या कारण होते हैं, लक्षण क्या होते हैं, इसके रिस्क फैक्टर्स क्या होते हैं, साथ ही साथ होम्योपैथी इसमें आपको कैसे हेल्प कर सकती है। तो वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव है, एंड तक ज़रूर देखिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ूँ उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, इससे आपको मेरी अपकमिंग वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। बात करते हैं rickets या फिर सूखा रोग के बारे में। तो ये प्रॉब्लम जो होती है ज़्यादातर विटामिन डी की कमी की वजह से होती है। बच्चों में ये बहुत कॉमन प्रॉब्लम होती है। तीन महीने से लेके अट्ठारह महीने के जो बच्चे होते हैं वो सबसे ज़्यादा प्रोन होते हैं rickets डेवलप होने के लिए। और इसकी वजह से क्या होता है, जो हड्डियाँ होती हैं, हड्डियों की बीमारी होती है, बोन्स की डिजीज़ होती है, हड्डियाँ इसमें सॉफ्ट हो जाती हैं और वीक हो जाती हैं। तो हड्डियों की, बोन्स की सॉफ्टनिंग और वीकनिंग की प्रॉब्लम होती है, जिसकी वजह से हड्डियाँ बहुत ज़्यादा अच्छे से डेवलप नहीं हो पाती हैं, हड्डियों में पेन की दिक्कत रहती है, डिफॉर्मिटी डेवलप हो जाती है। तो इस तरह की प्रॉब्लम्स इसमें देखने को मिलती हैं। जनरली होता क्या है कि विटामिन डी जो है वो हमारी बॉडी को ज़रूरत होती है ताकि हमारी बॉडी में कैल्शियम और फॉस्फेट का एब्जॉर्प्शन अच्छे से हो पाए। तो जब विटामिन डी की कमी हो जाती है तो कैल्शियम और फॉस्फेट जो ये मिनरल्स होते हैं, जो हड्डियों को मजबूत करने के लिए, हड्डियों की ग्रोथ के लिए ज़रूरी होते हैं, वो हमारी बॉडी को अच्छे से नहीं मिल पाते। इसकी वजह से हमारी बॉडी में, हमारी बोन्स में वीकनिंग आ जाती है, वीक हो जाती हैं हड्डियाँ और सॉफ्टनिंग होने लग जाती है। तो कई बार इसकी वजह से अगर इसको टाइम पे ट्रीट ना किया जाए तो बोन डिफॉर्मिटीज़ डेवलप हो जाती हैं, हाथ पैर की हड्डियाँ चौड़ी हो जाती हैं, टेढ़ी हो जाती हैं। इस तरह की दिक्कतें इसमें डेवलप होती हैं। कारणों की बात करें तो जैसे मैंने कारण बताया कि विटामिन डी की कमी जो होती है वो सबसे बड़ा रीज़न होता है जिसकी वजह से rickets डेवलप होता है। विटामिन डी जो है हमें दो सोर्सेज से मिलता है, एक सनलाइट और कुछ फूड सोर्सेज से। सनलाइट आजकल की लाइफस्टाइल की वजह से सनलाइट एक्सपोजर मिलना काफ़ी कम हो गया है, तो इसकी वजह से विटामिन डी की कमी होती है। दूसरा है फूड सोर्सेज जैसे कि फ़िश हो गई, एग हो गई, फैटी फिश हो गया, कुछ फोर्टिफाइड फूड आइटम्स भी आते हैं जैसे कि कुछ सीरियल्स आते हैं, मिल्क फोर्टिफाइड आते हैं, तो उनको लेने से विटामिन डी का जो कमी होता है वो पूरा होता है। इसके अलावा कई बार कुछ ऐसी डिजीज़ कंडीशंस भी होती हैं जिनकी वजह से विटामिन डी और कैल्शियम फॉस्फेट ये सब जो है प्रॉपर तरीके से एब्जॉर्ब नहीं हो पाते। जैसे कि इन्फ्लेमेटरी बाउल डिजीज़ हो गई, सीलियक डिजीज़ हो गई, सिस्टिक फाइब्रोसिस हो गया, कुछ किडनी प्रॉब्लम्स हो गई। तो अगर बच्चों में ये सारी प्रॉब्लम्स होती है तो इसकी वजह से भी विटामिन डी अच्छे से एब्जॉर्ब नहीं होता, तो इसकी वजह से भी विटामिन डी की कमी होती है। और इसके बाद कैल्शियम और फॉस्फेट की कमी होती है तो हड्डियों में दिक्कतें आती हैं, मांसपेशियों में दिक्कतें आती हैं और कई बार दांतों में भी प्रॉब्लम आने लग जाती है। अगर हम बात करें कि कौन से लोग हैं, कौन से बच्चे हैं जो बहुत ज़्यादा प्रोन होते हैं rickets डेवलप होने के, रिस्क फैक्टर्स क्या हैं, तो सबसे पहला जो है वो है एज। जो बच्चे सिक्स मंथ से लेके थर्टी सिक्स मंथ की एज में होते हैं, इन बच्चों को सबसे ज़्यादा डेवलप होता है rickets. इसके अलावा मदर्स में अगर प्रेगनेंसी के टाइम पे विटामिन डी की कमी रही है तो बच्चे में विटामिन डी की कमी और rickets डेवलप होने के चांसेस काफ़ी हाई हो जाते हैं। साथ ही साथ वो बच्चे जिनकी प्रीमेच्योर डिलीवरी हुई है, जो बच्चे समय से पहले ही जिनकी बर्थ हो गई है, तो उनको भी चांसेस काफ़ी हाई रहते हैं। इसके अलावा जिन बच्चों की स्किन जो है डार्क होती है तो उनको भी चांसेस हाई हो जाते हैं, because dark skin में मेलानिन पिगमेंट ज़्यादा होता है, जो कि जो हमारी बॉडी की एबिलिटी होती है सनलाइट से विटामिन डी लेने की, उस एबिलिटी को कम करता है, इससे भी चांसेस काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं। जिन लोगों को सन एक्सपोजर नहीं मिलता, जो बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलते हैं, सन एक्सपोजर नहीं रहता, उनको भी चांसेस काफ़ी हाई रहते हैं। इसके अलावा अगर जो बच्चे हैं उनकी मदर्स कोई ट्रीटमेंट ले रही थी, जैसे एंटी सीजर ट्रीटमेंट ले रही हैं, सीजर की मेडिसिन ले रही हैं, तो वो भी कहीं ना कहीं विटामिन डी की जो एब्जॉर्प्शंस हैं, विटामिन डी के जो चेंजेस हैं, उससे कहीं ना कहीं अफेक्ट करती है और इसकी वजह से rickets होने के चांसेस काफ़ी हाई हो जाते हैं। इसके अलावा अगर बच्चे एक्सक्लूसिवली ब्रेस्ट फीडिंग पर हैं, सिक्स मंथ्स के बाद भी अगर आप उनकी डाइट में सॉलिड नहीं ऐड कर रहे हैं, अलग से न्यूट्रिशन नहीं ऐड कर रहे हैं, तो उससे भी उनके चांसेस काफ़ी हाई हो जाते हैं सूखा रोग डेवलप होने के। तो फ्रेंड्स, बच्चों में सूखा रोग डेवलप होने के ये कारण हो गए और ये रिस्क फैक्टर्स हो गए। अब बात करते हैं कि लक्षण क्या क्या आपको देखने को मिलेंगे। तो इनिशियली आपको आपका बच्चा जो है थकावट की शिकायत करेगा कि उसको बहुत ज़्यादा कमजोरी लगती है, बहुत ज़्यादा वीकनेस लगती है, हाथों पैरों में दर्द बना रहता है, हड्डियों में दर्द बताएगा, हाथों की हड्डियाँ हो गई, पैरों की हड्डियाँ हो गई, पेल्विस हो गया, स्पाइन हो गया, इन सब में वो दर्द की शिकायत करता है। बच्चों की जो ग्रोथ होती है वो स्टंटेड रहती है, बच्चों की ग्रोथ प्रॉपर नहीं हो पाती, बच्चों की हाइट नहीं बढ़ रही होती है। इसके अलावा जो चेस्ट की बोन होती है उसका थोड़ा सा प्रोजेक्शन हो जाता है, जो चेस्ट की बोन होती है प्रोजेक्टेड रहती है बाहर की तरफ, पिजन चेस्ट उसको बोलते हैं। कई बार अगर टाइम पे इसका ट्रीटमेंट ना किया जाए तो दांतों में भी डिफॉर्मिटी आने लग जाती है। दांतों में जो ग्रोथ होती है दांतों की वो अच्छे से नहीं हो पाती, दांत अच्छे से नहीं आ पाते, कैविटीज़ बहुत डेवलप होती हैं, अच्छे से दांत नहीं आते हैं, मतलब एक लाइन में नहीं आते हैं, मिस अलाइनमेंट देखने को मिलता है दांतों का। इसके अलावा जो स्कल होता है वो भी ऑडली शेप देखने को मिलता है। साथ ही पैरों की जो स्पेशली हड्डियाँ होती हैं घुटने के पास की, वो बोर्ड लेग की तरह दिखाई देती हैं, वो मुड़ जाती हैं, धनुष के आकार की हो जाती हैं। तो ये सारी कुछ बोन डिफॉर्मिटी आने लग जाती है अगर टाइम पे इसका ट्रीटमेंट ना किया जाए। अब बात करते हैं इसके मैनेजमेंट की। तो इसके लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि आप अपने बच्चे को कुछ देर के लिए सन एक्सपोजर में ले जाएं, बाहर खेलने के लिए ले जाएं, जिससे उसको सन एक्सपोजर मिले। अगर आपका बच्चा बहुत छोटा है तो आप थोड़ी देर के लिए बाहर लेकर बैठ सकती हैं, वहाँ उसको धूप में मसाज दे सकती हैं। इससे उसको काफ़ी ज़्यादा अच्छे से विटामिन डी मिलेगा और उसको रिकेट्स टाइप की प्रॉब्लम डेवलप नहीं होगी। अगर आपका बच्चा छः महीने से बड़ा हो गया है तो आप उसकी डाइट में सॉलिड्स ऐड कीजिए, उसकी डाइट में डिफरेंट डिफरेंट टाइप के न्यूट्रिशंस ऐड कीजिए, उसको डेयरी प्रोडक्ट दीजिए जिसके उसकी बॉडी में कैल्शियम कम ना हो, उसकी बॉडी में विटामिन डी कम ना हो। साथ ही साथ अगर मदर में प्रेगनेंसी के टाइम पे विटामिन डी की कमी रही है तो आप बच्चे को सप्लीमेंट्स भी दिला सकते हैं, बच्चे को विटामिन डी के ड्रॉप्स भी दिला सकते हैं, जिससे उसको काफ़ी हेल्प मिलेगी और उसको सूखा रोग डेवलप नहीं होगा। इसके अलावा बच्चों को अच्छे से चार से पाँच बार मसाज कीजिए, अच्छे से ऑयलिंग कीजिए, हो सके तो एक से दो बार आप धूप में बैठ के मसाज कीजिए, जिससे उनको उनकी बोन्स जो है थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग हो, मजबूती आए और उनमें ये सारी प्रॉब्लम्स डेवलप ना हो। अपने बच्चे की डाइट का, न्यूट्रिशन का प्रॉपर ख्याल रखिए, उनको बहुत ज़्यादा फास्ट फूड मत दीजिए। आपका बच्चा अगर थोड़ा बड़ा हो गया तो ज़्यादातर बच्चे थोड़े बड़े होने के बाद कुछ फास्ट फूड मांगते हैं, कुछ चॉकलेट, चिप्स, कुरकुरे टाइप की चीज़ें मांगते हैं, तो आप उनको ये ना देकर अच्छी चीज़ें दीजिए। आप उनको ड्राई फ्रूट्स दीजिए, आप उनको मिल्क प्रोडक्ट्स दीजिए, जिससे उनकी बॉडी में न्यूट्रिशन की कमी ना होने पाए। अब बात करते हैं कि होम्योपैथी आपको इसमें कैसे हेल्प कर सकती है। होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत यूजफुल होती हैं, जो बहुत अच्छा काम करती हैं रिकेट्स के केसेस में, बोन डिफॉर्मिटी के केसेस में, अगर कैल्शियम की कमी हो रही, फास्फेट की कमी हो रही, विटामिन डी की कमी हो रही, इन सारे केसेस में बहुत अच्छा काम करती है। होम्योपैथिक मेडिसिन दो तरीके से काम करती है। एक होता है कॉन्स्टिट्यूशनल ट्रीटमेंट, जहाँ पे जब आप बच्चे को लेकर डॉक्टर के पास जाते हैं तो वहाँ पे वो डॉक्टर आपके बच्चे की हिस्ट्री, आपकी हिस्ट्री, पेरेंट्स की हिस्ट्री सब कुछ लेकर उसका प्रॉपर एक ट्रीटमेंट चूज करता है और उस हिसाब से उसका ट्रीटमेंट चलता है और बहुत अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। जिसमें आप कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन देते हैं, जैसे calcarea phos हो गई, कैल्केरिया कार्ब हो गई, साइलिसिया हो गया, फास्फोरस हो गया, आयोडम हो गया, तो ये सारी मेडिसिन दी जाती है जो बहुत अच्छे रिजल्ट देती है। दूसरा, आज मैं आपको एक बहुत अच्छी पेटेंट मेडिसिन बता रही हूँ जो are thirty four number के नाम से आती है। डॉक्टर रेकबेक की R thirty four recalcifying drop, जो बहुत यूजफुल होती है। अगर आपके बच्चे जो हैं या बड़े जो हैं, किसी को भी कैल्शियम की कमी है बॉडी में, हड्डियां मजबूत नहीं है, हड्डियों में अच्छे से ग्रोथ नहीं हो पा रही है, वीकनेस है, सॉफ्टनिंग हो रही है बोन्स की, तो इन सारे केसेस में ये दवा बहुत यूजफुल होती है। अगर इसके इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो इसमें बहुत सारी अच्छी होम्योपैथिक मेडिसिन इंक्लूडेड है। Calcarea phos, calcarea carb, silicea, calcarea fluor, Hekla lava, phosphorus, chamomilla, ये सारी बहुत अच्छी होम्योपैथिक मेडिसिन इसमें इंक्लूडेड हैं जो बहुत यूजफुल होती है हड्डियों को मजबूत करने के लिए, मांसपेशियों में होने वाले दर्द को कम करने के लिए, बच्चों में जो थकावट आती जा रही है, बच्चों की जो ग्रोथ रुकती जा रही है, उन सबको ठीक करने के लिए दवा बहुत यूजफुल होती है। प्राइसिंग की बात करें तो इसका ट्वेंटी एम एल का जो पैक होता है वो टू सेवेंटी रुपीज़ का आता है और किसी भी नियरेस्ट होम्योपैथिक स्टोर पर आपको ईजिली मिल जाएगा। डोजेस की बात करें तो अगर आप बहुत छोटे बच्चों को दे रहे हैं, एक साल से कम के बच्चों को दे रहे हैं, तो उनको आप फाइव ड्रॉप्स दे सकते हैं दिन में एक या दो बार। और उससे जो बड़े बच्चे हैं उनको टेन ड्रॉप्स आप दे सकते हैं दिन में दो से तीन बार, डिपेंडिंग ऑन कि उनको कितनी ज़्यादा नीड है, उनको कितने ज़्यादा सिम्टम्स आ रहे हैं, कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। और अगर आपके बच्चों में सूखा रोग है तो ज़रूर किसी होम्योपैथिक डॉक्टर से कंसल्ट करके उनका कॉन्स्टिट्यूशनल ट्रीटमेंट उनको ज़रूर दिलाइएगा। बहुत यूजफुल होता है और बहुत ही जल्दी आपके बच्चे की प्रॉब्लम पूरी तरीके से ठीक हो जाती है, क्योंकि इस चीज़ को हम बिल्कुल इग्नोर नहीं कर सकते हैं। ये आगे चल के बोन डिफॉर्मिटी भी कॉज कर सकता है, इसलिए बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना है, प्रॉपर ट्रीटमेंट दिलाना है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए, साथ ही साथ फ्रेंड्स फैमिली ग्रुप्स में शेयर कीजिए ताकि सबको होम्योपैथी के अच्छे बेनिफिट्स मिल सके। इसके अलावा आपकी कोई क्वेरी है, कोई सजेशंस है, किसी और टॉपिक पे आप वीडियो चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक stay healthy, stay active. Thank you so much for watching.